रोमा कमरे में जाकर तैयार हो रही थी। आखिर आज उसके अमीर मायके से उसका भाई जो आने वाला था। वो पहले ही बाजार से pizza, French fries, hot dog, burger और जूस उसके लिए मंगवा लेती है। कुछ देर बाद रोमा का भाई अखिलेश रोमा के घर आता है। रोमा सीधा उसे अपने कमरे में ले जाती है। ले भाई, ये सब मैंने तेरे लिए ऑर्डर किया है, अब जल्दी से खा ले, नहीं तो ठंडा हो जाएगा।
Oh thank you so much sister. वैसे मैं तुम्हारे बर्थडे पर आउट ऑफ इंडिया था, इसलिए तब नहीं आ पाया, इसलिए तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट मैं आज लेकर आया हूं।
अखिलेश रोमा के हाथ में गिफ्ट देता है। ओह my God, iPhone, thank you so much भाई, I love you so much.
Most welcome my sister. वैसे मैंने इसमें सभी ऐप्स डाउनलोड कर दिए हैं, साथ ही स्विगी, जोमैटो सब इंस्टॉल कर दिया है।
कुछ देर बातें करने के बाद अखिलेश वहां से चला जाता है। रोमा एक अमीर घर की लड़की थी जिसकी शादी मिडिल क्लास फैमिली में हुई थी। उसका पति नैतिक और वो एक ही कॉलेज में पढ़ते थे और वहीं दोनों को एक दूसरे से प्यार हुआ और उन्होंने शादी कर ली। लेकिन जहां रोमा अमीर घर से थी तो वहीं उसकी जेठानी सुमन एक गरीब घर से थी। अमीर देवरानी के नखरे हमेशा ऊपर ही रहते थे और अब नया महंगा आईफोन आने से तो उसका घमंड और भी बढ़ गया। वो रसोई में काम कर रही अपनी जेठानी को जलाने के लिए उसके पास जाती है और उससे कहती है, नया फोन महंगा लगता है रोमा, देवर जी लाए हैं क्या? हम्म, वो कहाँ से इतना महंगा फोन लाएंगे मेरे लिए, ये तो मेरा भाई लाया है मेरे लिए बर्थडे गिफ्ट। पता है पूरे पचास हजार का फोन है। अच्छा वैसे मैंने फेसबुक में देखा कि आपका भाई सुनील नैनीताल गया था हनीमून के लिए। मेरा भाई तो अपने हनीमून पर स्विट्जरलैंड गया था। पर खैर अब जिसकी जैसी औकात होगी वो तो वैसी ही जगह जाएगा ना। ये कहकर रोमा किचन से चली जाती है और बेचारी सुमन अकेले ही अब सारा काम करती है। शाम को नैतिक ऑफिस से घर आता है तो रोमा के पास इतना महंगा आईफोन देखकर कहता है,
अब रोमा, आखिर क्या जरूरत थी अपने भाई से इतना महंगा फोन लेने की? तुम्हें नया फोन चाहिए ही था तो मुझे कह देती।
आ हा हा हा, मुझे कह देती, तुम तो अपने जैसा कोई घटिया फोन ले आते पांच दस हजार का, और वैसे भी मैंने ये उससे मांगा नहीं था, बल्कि वो ही ले आया था मेरे लिए। तुम्हारे पूरे खानदान के फोन मिलाकर भी इतनी कीमत के नहीं होंगे जितना का ये अकेला ही है। <laughs> मेरा आईफोन। रोमा तो अब बस कपड़े बदल बदल कर आईफोन से फोटो खींच, अब वो हर वक्त नए फोन में बिजी रहती और उसमें से नए नए ट्रेंडी कपड़े देखकर अपने लिए ऑनलाइन शॉपिंग करती रहती। रोमा के फोन से अब उसकी जेठानी सुमन बहुत परेशान हो चुकी थी, इसलिए उसने ये बात अपने पति को बताई। फिर एक रोज दरवाजे की घंटी बजी। सुमन ने दरवाजा खोला तो सामने एक कुरियर वाला खड़ा था। सुमन ने उससे पार्सल लिया और अंदर आ गई। फिर अपने कमरे में गई और कुछ देर बाद हाथ में फोन लेकर बाहर आई। आ, हाँ, यहाँ से फोटो खींचती हूँ। रोमा सुमन के हाथ में आईफोन देखती है तो हैरान रह जाती है।
भाभी, आपने आई आई आईफोन लिया है क्या? हाँ वो क्या है ना, तेरे जेठ जी ने ऑर्डर कर दिया। मैंने तो उन्हें बहुत मना किया, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, जब इस घर की छोटी बहू के पास आईफोन है तो तुम्हारे पास भी तो होना चाहिए ना। इसलिए उन्होंने इसकी महीने की किश्त बनवा ली और ये मेरे लिए ले लिया। वैसे मेरे फ़ोन का रंग तुम्हारे फ़ोन से ज़्यादा अच्छा है है ना? जिस जेठानी को रोमा सारा दिन अपना आईफोन दिखाकर चिढ़ाती थी, उसे नीचा दिखाती थी। आज वही जेठानी रोमा को अपने फ़ोन से चिढ़ा रही थी। फिर सुमन अपने कमरे में चली जाती है। अब तो वो भी हर वक्त अपना आईफोन लेकर घूमती रहती और घर का काम जैसे का तैसा पड़ा रहता। भाभी भाभी ये क्या है? अभी तक खाना क्यों नहीं बना? मुझे बहुत भूख लगी है। वो क्या है ना देवरानी जी, अभी मुझे अपने फ़ोन के फीचर्स समझने हैं तो मेरे पास टाइम नहीं है, इसलिए ऐसा करो, तुम ही खाना बना लो हम सबके लिए। क्या? मैं?
हाँ वो ठीक ही तो कह रही है।
उस दिन रोमा को ही सारे घर का काम करना पड़ता है और सुमन अपने कमरे में फ़ोन देखती रहती है। लेकिन एक ही दिन में वो बुरी तरह थक जाती है और फिर गुस्से में खुद से कहती है, इस जेठानी के फ़ोन ने मुझे नौकरानी बनाकर रख दिया है। ऐसा ही हाल रहा तो मैं तो काम वाली बाई बनकर रह जाऊँगी। नहीं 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 नहीं, मुझे कुछ सोचना होगा। है आइडिया। रोमा उस फ़ोन को चुराने का प्लान बना लेती है। वो रात को चुपके से सुमन के कमरे में जाती है और उसके सिरहाने रखे आईफोन को उठाती है तो उसे देखकर हैरान रह जाती है। हैं? ये क्या? ये तो सिर्फ़ आईफोन का कवर है। हाँ तो इन्होंने कब आईफोन मंगवाया था? वो तो बस आईफोन का कवर ही मंगवाया था। <laughs> तभी लाइट ऑन हो जाती है और सभी घर वाले उसका खूब मज़ाक उड़ाते हैं। रोमा शर्मिंदा हो जाती है। तो आपने मुझसे झूठ क्यों कहा? मुझे कुछ मत बोलो देवरानी जी, ये आइडिया तो आपके जेठ जी का था।
पिछले कुछ दिनों से तुम सुमन को अपना बड़प्पन दिखाकर उसे नीचा दिखा रही थी ना? तो मैंने सोचा क्यों ना तुम्हें यह एहसास दिलवाया जाए कि तुम इस घर की छोटी बहू हो और सुमन बड़ी। पैसा और महँगा सामान ही सब कुछ नहीं होता रोमा। अरे ये सब तो बस एक लालसा है जीवन की। असली दौलत तो अपनों का प्यार और साथ होता है।
रोमा को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो सबसे माफ़ी मांगती है। अब वो भी घर के कामों में अपनी जेठानी के बराबर ही हाथ बटाती और खाली समय पर ही अपना आईफोन चलाती।
क्या कर रही थी मेरी लाडो?
कुछ नहीं पापा, बस लेटी हुई थी।
हम्म तुम्हारी माँ कहाँ है?
माँ और चाची रसोई में खाना बना रही हैं।
अरे तो अगर माँ और चाची खाना बना रही हैं तो तुम्हें भी उनका हाथ बटाना चाहिए ना?
हाँ जी पापा, मैं बस जा ही रही हूँ। अपने पापा के कहने पर किरण फ़ौरन रसोई की तरफ़ चली गई, जहाँ उसकी चाची और उसकी माँ खाना बना रही थी। उसे रसोई में आता देख उसकी माँ कमला ने उससे कहा, क्या हुआ? तेरा मुँह क्यों लटका हुआ है? नहीं तो कुछ भी तो नहीं हुआ। अब लाओ ये गाजर मैं छिल देती हूँ। नहीं रहने दे, अब कुछ तो बात है, बताना क्या हुआ? वो मैं पढ़ाई कर रही थी अपने कमरे में, पर पापा ने कहा कि मैं आप दोनों का हाथ बटाऊं रसोई के काम में। अच्छा तो ये बात है। कोई बात नहीं बेटा, जब तेरे पापा खाना खाकर खेत पर वापस जाएँगे ना, तब तू पढ़ लेना, ठीक है? ठीक है माँ। क्या पढ़ाई पढ़ाई करती रहती है किरण? अरे जल्दी से जल्दी खाना बनाना सीख ले, वरना ससुराल में सब तेरी माँ को ही कोसेंगे कि लड़की को कुछ नहीं सिखाया उन्होंने। अपनी चाची की ये नसीहत किरण को बिल्कुल नहीं भाई, लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं बोली। दरअसल किरण के पिता हरीश दो भाई थे, बड़े हरीश और छोटा सतीश। हरीश की शादी कमला से हुई थी, जबकि उमा छोटे भाई सतीश की पत्नी थी। घर में दो ही बच्चे थे, हरीश और कमला की बेटी किरण और सतीश और उमा का बेटा राहुल। ये सभी एक ही घर में रहते थे।
किरण दीदी, तुमने आगे का क्या सोचा है?
आगे का मतलब?
अरे मतलब बारहवीं के बाद क्या करोगी? मतलब शादी करके कौन से गाँव जाओगी? क्योंकि ताऊजी तो तुम्हें आगे तो पढ़ने नहीं देंगे। <laughs>
राहुल बहुत ही शैतान और मतलबी किस्म का लड़का था, ठीक अपनी माँ उमा की तरह। वो अपनी बड़ी बहन किरण को ताना मारकर चला गया। दरअसल किरण आगे पढ़ना चाहती थी, जीवन में कुछ बनना चाहती थी, लेकिन उसके पापा हरीश पुराने ख्यालों के थे। उन्होंने तो किरण के लिए रिश्ते भी देखना शुरू कर दिया था। हालाँकि किरण की माँ कमला किरण की खुशी के लिए उसे आगे पढ़ाना चाहती थी। जैसे जैसे बारहवीं की परीक्षाएँ पास आने लगी, किरण घबराई घबराई सी रहने लगी। उसे परीक्षाओं का डर नहीं था, बल्कि उसे डर था उसके सपनों के टूट जाने का, और उसका ये डर उसकी माँ कमला अच्छे से समझ रही थी। क्या हुआ? इतनी उदास क्यों है? माँ, मुझे आगे पढ़ना है, तुम पापा से बात करो ना। कोई फ़ायदा नहीं है बेटा, मैंने कोशिश की थी, लेकिन लेकिन क्या माँ, पापा को आखिर दिक्कत क्या है? राहुल के लिए तो इस घर में बहुत बड़ी बड़ी बातें होती हैं, जबकि वो तो पढ़ाई में मुझसे अच्छा भी नहीं है। अगर वो आगे तक पढ़ सकता है तो आखिर मैं क्यों नहीं? किरण के सवाल का कमला के पास कोई जवाब नहीं था, इसीलिए वो किरण से बिना कुछ कहे वहाँ से चली गई। किरण कुछ देर वहीं बैठी रोती रही, फिर उसने देखा कि उसका भाई राहुल कोई किताब पढ़ रहा है। किरण उसके पास गई और उसकी किताब में झांकने लगी।
क्या देख रही हो दीदी? ये पीएससी का सिलेबस है, एक सवाल भी हल नहीं कर पाओगी।
और अगर कर दिया तो?
तो मान जाऊँगा तुम्हें।
किरण ने उस चुनौती को स्वीकार किया और झट से चार पाँच सवाल राहुल के सामने ही हल कर डाले। राहुल का मुँह खुला का खुला रह गया। किरण मुस्कुराकर वहाँ से चली गई। ऐसे ही वक्त बीतता गया और फिर किरण का बारहवीं का रिज़ल्ट आया। उसने अपने स्कूल में टॉप किया था, लेकिन किसी को इस बात से फ़र्क नहीं पड़ रहा था। जबकि राहुल जो ठीक ठाक नंबरों से पास हुआ था, उसके लिए उसकी मनपसंद खीर पक रही थी।
हालाँकि कमला के पास अपनी बेटी के लिए खुशखबरी ज़रूर थी। किरण, मेरी बात ध्यान से सुन बेटा। तेरी मामी ने तेरे पापा को फ़ोन करके कहा है कि उनकी तबीयत बहुत खराब रहती है तो बच्चों की देखभाल के लिए वो तुझे अपने पास बुलाना चाहती हैं कुछ महीनों के लिए। अरे पर क्या हुआ मामी को? कुछ नहीं हुआ उन्हें पगली, तू बस उनके पास चली जा, वरना यहाँ रही तो तेरे पापा तेरी शादी करा देंगे। रहने दो माँ, कुछ महीनों में क्या हो जाएगा? अरे पगली, तू जा तो सही, वहाँ तेरा जो मनाए जाकर पढ़ ले। मैंने तेरे मामा से बात कर ली है, उन्होंने तेरे पापा को समझा दिया है कि तेरी शादी तब तक नहीं कर सकते जब तक तू बीस साल की नहीं हो जाती। ये सरकारी नियम है। ऐसा बोला उन्होंने तेरे पापा को। अब किरण को सारी बात समझ आ गई। उसने खुशी से अपनी माँ को गले से लगा लिया और इस तरह किरण हँसी खुशी अपने मामा के पास चली गई और इसके साथ ही किरण की शादी कुछ वक्त के लिए टल गई। किरण अपने मामा के घर रहकर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगी और अपने खर्च के लायक पैसे भी कमाने लगी। तू ठीक तो है ना किरण? हाँ माँ, मैं ठीक हूँ, आप बताओ। अरे क्या बताऊँ, अपना राहुल पटवारी बन गया है। अरे वाह, कमाल कर दिया उसने। कहाँ है वो? लाओ बात कराओ। यही तो दिक्कत है, वो किसी से बात नहीं करता अब, बहुत बड़ा आदमी बन गया है। मैं समझी नहीं माँ, हुआ क्या है? अरे एक साल पहले राहुल ने पटवारी का इम्तिहान दिया और पास हो गया। बस फिर तो उसके और उसके माँ बाप के तेवर ही बदल गए। तेरी चाची कहने लगी कि अब ये घर लायक नहीं है। राहुल दोनों को साथ लेकर शहर चला गया है। सुना है वहीं कोई नया घर ले लिया है। तो आप मिलने नहीं गई उनसे? पहले तो उन लोगों ने बुलाया नहीं, अब अगले महीने बुलाया है राहुल की शादी में। अच्छा, राहुल शादी कर रहा है? हाँ, तेरी चाची ने फ़ोन किया था, बोल रही थी बहुत बड़े घर में शादी हो रही है, तो जरा तैयारी के साथ आना। माँ आप जाओगे? हाँ, जाने का मन तो नहीं है क्योंकि तेरी चाची और राहुल के घमंड की अब कोई सीमा नहीं है, लेकिन जाना तो पड़ेगा, वरना कहेंगे कि हम चिढ़ के मारे नहीं आए। अच्छा ये सब छोड़ और ये बता तू कब आएगी? जल्दी आऊँगी माँ। कुछ दिन बाद राहुल की शादी का दिन भी आ गया। राहुल के ससुराल वालों ने शादी पर बहुत खर्चा किया था। शादी देखकर कमला और हरीश को बहुत खुशी हुई, लेकिन ना तो उनसे राहुल ने कोई बात की और ना ही उमा या उसके पति सतीश ने। बेचारे कमला और हरीश एक कोने में ही बैठे रहे और इंतज़ार करने लगे कि कब फेरे पूरे हों और कब वो अपने गाँव वापस चले जाएँ। लेकिन तभी लाल बत्ती लगी एक गाड़ी गेस्ट हाउस के बाहर आकर रुकी। उस गाड़ी की आवाज़ सुनते ही राहुल गेट की तरफ़ भागा। तभी उसकी माँ उमा ने आवाज़ लगाई, कहाँ जा रहा है राहुल?
अरे माँ, मेरे सीनियर आए मैंने बड़ी मिन्नतों से उन्हें शादी में आने के लिए मनाया था। आ जाओ, अभी आओ। उनका बढ़िया स्वागत करना है।
राहुल की बात सुनते ही राहुल के माँ बाप और उसके ससुराल वाले कार के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो गए। कार का गेट खुला और उसमें से साड़ी पहने हुए किरण बाहर निकली। किरण अब उस ज़िले की नई डिप्टी कलेक्टर थी। किरण ने जाते ही सबसे पहले अपने पापा और माँ के पैर छुए। कमला की आँखों में खुशी के आँसू थे और हरीश की आँखों में शर्मिंदगी के साथ साथ अपनी बेटी पर फक्र भी झलक रहा था, जबकि राहुल और उसके परिवार को तो जैसे सांप ही सूंघ गया था।